हलो दोस्तों इंडियन फूर्ड में आपका स्वागत है देखिए हमने बनाए है साबुदाना और आलू का टिक्की खाने बहुत स्वाधिश लगता है अगर वीडियो मेरा मेरा पूरा देखिए अगर वीडियो पसंद आये तो लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिए चलिए देखे कैसे बनता है इसके लिए हमने लिया है चार बड़े आलू और हमने ये कटोरी साबुदाना ही विद्गोए थे लेकि फूल के जादा हो गया है इसको आप इतना ध्यान देना है कि दोनों की मात्रा एक्तम बराबर देनी चाहिए इसलिए हम साबुदाना मिर्च कट कर लीजिए आप स्वादा नुसार आप जैसा तीखा खाते हो आप डाल सकते हैं और दोनों को बराबर मात्रा में बस इतना ही ध्यान देना है कि दोनों की मात्रा आलू असाफ उताने के मात्रा एकदम बराबर रहनी चाहिए और इसमें डाला है सेना नमक इसको नौरातरी में हम बरत करते हैं तो हमें नो दिन बरत पड़ता है और हर दिन कुछ अलग अलग बनाने का मन करता है इसलिए आप एक दिन साबो दाना और आलू के टिक्की कीजिए और किसी भी चटनी के साथ मीठी घटी जो चटनी आप पसंद करते हैं उस चटनी के साथ आप इसको खा सकते हैं देखें हमने इसको गोल गोल बना करके जैसा पसंद करते हो आप श्रीप बनाना तेल गरम होने के बाद ही आप टिक्की को डालिए जब तक पूरी तरह लाल ना हो जाए तब तक उसको उलटने की भी कोशिस मत कीजिए देखिए हमारी टिक्की एक लाल हो गई है कि यूंकि इसको बार-बार चलाया नहीं जाता है चलाने से यह थी तोड़ा मेरे चिपक गया है इसलिये चलाया नहीं जाता है इसको आप फुल भे में भाद में मीडियम लेम में करके छोड़ दीए कि देखे हमारी टिक्की एकदम त्यार है और तेल ही हमने जितना डाला था आपने देखा उतना वह नहीं लगा इसलिए आप थोड़ा वह जाएगा तो तेल ज्यादा सोख लेगा इसलिए इस चीद का बहुत ध्यान देना है देखें कितनी सुन्दर कितना टेश्टी लग रहा है देखने में और हमारी टिक्की बनके त्यार हो गई है दौरात्री आने वाली है आप भी अपने घर में इसको ट्राइ कीजिए और किसी विब्रत में या नास्ते में आप बना के खा सकते हैं